सो फाइनली नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले Tata steel downstream product limited की तरफ से आप सभी के लिए इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी को यहाँ पर लॉन्च की गई है। सबसे पहले यहाँ पर बात करेंगे कौन से स्टूडेंट यहाँ पर एलिजिबल होने वाले। तो पूरे साइट में यहाँ पर ऐसी कोई भी क्राइटेरिया नहीं दी गई है। अगर आप लोग एमबीए के स्टूडेंट है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। इसी के साथ इंजीनियरिंग के स्टूडेंट है, कंप्यूटर साइंस के फील्ड के स्टूडेंट है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है कितने ड्यूरेशन का यहाँ पर इंटर्नशिप आपकी होने वाली, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इन्होंने मेंशन कर रखा है आठ से लेकर के बारह वीक्स तक की आपकी इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटी आप सभी को प्रोवाइड की जाएगी। लर्न वाइल you work, यहाँ पर टोटल ये लर्निंग प्रोग्राम होने वाला है। मतलब इंटर्नशिप में सेलेक्ट होने के बाद आपको अलग अलग प्रोजेक्ट में काम करने का मौका मिलेगा जिसमें आपके इंटरेस्ट होगी, आपके एकेडमिक बैकग्राउंड वगैरह को देखते हुए इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट पे काम करने का मौका मिलेगा, जिससे आप लोग नए नए स्किल्स को यहाँ पर सीख सकते हैं। तो बहुत ही बड़ी यहाँ पर अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए प्रोवाइड की गई है। इतना इन्फॉर्मेशन आपको इनके ऑफिशियल साइट पर मिल जाएगा। उसके बाद अगर बात करें अप्लाई कैसे करना है तो नीचे आपको अप्लाई नाउ का एक बटन दिख जाएगा जिस पर सिंपली आपको क्लिक करना है। सो फाइनली क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज खुलेगा जिसके अंदर इंटर्नशिप फॉर्म यहाँ पर आ जाएगा। आप देख सकते हैं B BTech student, B student must complete the six semester, MBA student must complete the second semester, CA student will be eligible as industrial trainee post submission of institution approval letter. यहाँ पर जो भी बी बीटेक के स्टूडेंट है उनका सिक्स सेमेस्टर तक कंप्लीट होना चाहिए। उसी तरह यहाँ पर एमबीए के स्टूडेंट जो है उनका सेकंड सेमेस्टर तक कंप्लीट होना चाहिए। इसी के साथ सीए के स्टूडेंट भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाइंग फॉर्म बिल्कुल सिंपल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं name, present address, personal information आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। एप्लीकेशन के डिटेल्स यहाँ पर देनी होगी, सारी क्वालिफिकेशन टेंथ, ट्वेल्थ, ग्रेजुएशन या अगर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर रखा है तो उसके बारे में भी आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। उसके बाद अगर आगे बढ़ें, यहाँ पर आप देख सकते हैं ईयर ऑफ एक्सपीरियंस भी मांगा जा रहा है। अगर आपके ईयर ऑफ एक्सपीरियंस जीरो है तो आप लोग यहाँ पर जीरो दीजिएगा। प्रिफर्ड लोकेशन भी आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसी के साथ अगर आपके पास थोड़ी बहुत भी एक्सपीरियंस है, छः महीने एक साल की कोई छोटी मोटी इंटर्नशिप कर रखी है आपने, तो यहाँ पर आप लोग ईयर ऑफ एक्सपीरियंस में यहाँ पर डाल सकते हैं एक साल। उसके बाद अगर नीचे बढ़े, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर दो तीन चीजें आपसे मांगी जा रही है। यहाँ पर इंस्टीट्यूशन की ऑथराइजेशन लेटर आपसे मांगी जा रही है जिसे आपको अपलोड करना होगा, जिसे आप अपने कॉलेज से जाकर के बना सकते हैं। इसी के साथ अपने सीवी को भी आप लोगों को अटैच करना होगा। अगर किसी के द्वारा आपको रेफर किया गया है तो आप लोग यहाँ पर उनका नाम डाल सकते हैं। ये यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है, इसे आप लोग स्किप भी कर सकते हैं। अदर डिटेल्स में आपको कुछ और सारी बातें यहाँ पर डालनी होगी, कुछ डॉक्यूमेंट को फिल करना होगा, कैप्चा को फिल करना होगा, फिर सबमिट के बटन पर जाकर के क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपका अप्लाई हो जाएगा। अप्लाई करने के बाद जो भी सारी इंफॉर्मेशन होगी आपके ईमेल आईडी के थ्रू आपको सारी इंफॉर्मेशन सेंड कर दी जाएगी। सो फाइनली ये भी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी थी। इसी के साथ एक और अच्छी अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करने वाले हम लोग। पहला यहाँ पर टाटा के बारे में बात करने वाले हैं। लगभग यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी से आठ महीने पहले टाटा ने भी एक ऑनलाइन वर्चुअल एक्सपीरियंस प्रोग्राम को लॉन्च किया था, जिसके ऊपर मैंने कंप्लीट वीडियो बनाई थी। आप देख सकते हैं अगस्त सेवन को मैंने ये वीडियोस डाला है 2022 को।
इसे भी आप लोग यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ टीसीएस ने भी एक वर्चुअल एक्सपीरियंस प्रोग्राम को लॉन्च किया था, जिसे मैंने यहाँ पर अभी से एक महीने पहले अपलोड किया, एक महीने पहले इस प्रोग्राम को यहाँ पर लाया गया था। मैंने कंप्लीट वीडियो बना लिया है। दोनों ही साइट में जब आप जाएंगे इस कोर्स को कंप्लीट करेंगे तो एक वैल्यूएबल सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर टीसीएस की तरफ से भी प्रोवाइड की जाएगी और इसी तरह यहाँ पर आपको टाटा की तरफ से भी एक वैल्यूएबल सर्टिफिकेट प्रोवाइड की जाएगी, जिससे नो डाउट आप लोग अगर आगे किसी भी इंटर्नशिप में अगर आप लोग पार्टिसिपेट कीजिएगा तो आपकी जो आप जो स्किल्स यहाँ पर सीखिएगा और जो सर्टिफिकेशन आपकी रहेगी उससे आपको यहाँ पर जरूर बेनिफिट मिलने वाला है। तो सिंपली इसके लिए क्या करना है, फॉरेक के ऑफिशियल साइट में आपको यहाँ पर दोनों ही मिल जाएगी प्रोग्राम, टीसीएस की तरफ से जो प्रोवाइड की जा रही है और यहाँ पर टाटा की तरफ से जो प्रोवाइड की जा रही है। दोनों के लिंक मैंने आप सभी को डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रखा है, तो एक बार जाकर के जरूर वीडियो को चेकआउट कीजिएगा। मे भी हो सकता है आपके लिए यहाँ पर वीडियो बेनिफिशियल साबित हो। इसी के साथ उम्मीद करूंगा वीडियोज आप सभी को इन्फॉर्मेटिव लगी हो। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो प्लीज एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।